क्या कोई सोच सकता है कि बीट रूट का भी चीला बन सकता है चीला तो बनी सकता है और ये बहुत हेल्दी भी होता है तो चलिए आज मैं आप लूगों के साथ शेयर कर दियो एक बीट रूट ले लेना है और उसमें अधरक, लैसुन और कद्दू कस किया हुआ गाजर और इन सब को अच्छे से पहले मिक्सी में एक बार पीस लेना है अब उसके बाद उसमें काजू आट करके उसे फिर से और एक बार पीस लेना है अब उसमें एक एक करके सब कुछ मिलाना है जैसे मैदा, थोड़ा सा आटा और 1 cup सूची इन सब को अच्छे से mix कर लेना ए फिर इसमें एक एक करके नमक, हल्दी, थोड़ा सा जीरा पौडर, थोड़ा सा धनिया पौडर ये सब देखे फिरसे से अच्छे से mix कर लेना है अब इसमें मैंने ना स्वाद के लिए आधा कैपसिकम भी add किया है अगर आप चाहे तो इसे हटा सकते हैं और अगर चाहे तो दे भी सकते हैं और मैंने ना चीला बना ले के लिए olive oil का use किया है आप लोग जोग घर में while use करते हैं वो दे सकते हैं फिर उपर से मैंने थोड़ा से पंकीन से दाल के इसे फंद्रा मिनिट के लिए होने दिया फिर ये मस तेक तम एक चीला बनके रेडियो हो जाता है आप लोग इसे एक बार घर में जरूर ट्राइ करें ये बहुत टेस्टी लगता है खाने में बाबाई